हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो हम जानने वाले हैं दोस्तों, अगर आप Facebook में कोई भी अपने पेज को डिलीट करना है तो उसको आप कैसे कर सकते हैं या फिर उसको डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं इस वीडियो में कि आप अपने Facebook Page को जो है परमानेंट डिलीट भी कर सकते हैं या फिर डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपना जो Facebook है वो ओपन कर लेना है। चलिए हम यहाँ पे Facebook ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद सिंपली कुछ इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे आएगा। आपको दोस्तों अपने यहाँ पे जो भी मान लीजिए Facebook प्रोफाइल होगा उस पर यहाँ पे आपको साइड में अपने फ़ोटो वाले आइकॉन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर आपको यहाँ पे पेज का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे तो आप अपने Facebook प्रोफाइल से जितने भी आप पेज बनाए होंगे वो सारा यहाँ पे शो कर जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो भी पेज को आप डिलीट करना चाहते हैं या जो भी पेज को आप डीएक्टिवेट करना चाहते हैं उसको आप सेलेक्ट कर लेना है सबसे पहले। तो हम इस वाले पेज को यहाँ पे डिलीट करना चाहते हैं तो इस पर यहाँ पे क्लिक कर दिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये पेज जो है अब आपका प्रोफाइल जैसा बन के आ जाएगा। सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं कि अब हमारा जो ये पेज है वो यहाँ पे प्रोफाइल बन के आ गया है। अब इस पर आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पे आपको फिर से वही करना है जो आपने उसमें किया था। यहाँ भी आपको दोस्तों अपने प्रोफाइल वाले आइकॉन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ही ऊपर देख सकते हैं आपको एक सेटिंग का भी ऑप्शन मिलता है, वहाँ से भी सेटिंग में जा सकते हैं या फिर स्क्रॉल करेंगे आप नीचे तो यहाँ पे सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर भी क्लिक कर सकते हैं। तो सिंपली हम चलिए कोई भी सेटिंग में यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करते ही आपके सामने पेज का कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको करना क्या है, पेज वाला ऊपर में सबसे पहले आपको एक ऑप्शन मिलता है पेज सेटिंग का। सिंपली इस पे आपको क्लिक करना है। पेज सेटिंग पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं फिर से आपके सामने पर्सनल इन्फॉर्मेशन वगैरह सब, आपका प्राइवेसी जो भी पोस्ट टैग होगा सब यहाँ पे आपको शो करेगा। उसके बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। आपको यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आते जाना है। सिंपली दोस्तों स्क्रॉल करके जब आएंगे यहाँ पे नीचे तो यहाँ पे देख सकते हैं Facebook Page इंफॉर्मेशन आपका यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा। इसमें दोस्तों आपको चार कॉलम मिलते हैं। यहाँ पे access page information, active log, access and control, download profile information. Simply यहाँ पे आपको एक्सेस एंड कंट्रोल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन आएगा डीएक्टिवेशन एंड डिलीटिंग। यहाँ पे सिंपली देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ है टेम्प्रोरी डीएक्टिवेट और परमानेंट डिलीट your page. तो सिंपली इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने फिर से दो इंटरफेस यहाँ पे आएगा कि डीएक्टिवेट पेज और यहाँ पे डिलीट पेज। अगर आप अपने Facebook Page को कुछ दिन के लिए, जैसे मान लीजिए टेम्प्रोरी आप उसको बैन करके रखना चाहते हैं तो आप डीएक्टिवेट पे क्लिक करें। अगर आप परमानेंट डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट वाले पेज पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सिंपली नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है, इस पर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें।
अब दोस्तों यहाँ से Facebook के द्वारा पूछा जाएगा कि आप इस पेज को क्यों डिलीट करना चाह रहे हैं, आपको क्या प्रॉब्लम है। तो आप जो भी यहाँ पे आप अपना कोई एक रीज़न डाल सकते हैं, जैसे कि I don't feel have safe on Facebook, यानी हमें Facebook से अच्छा नहीं लग रहा है, या फिर आपका अकाउंट हैक हो गया है, या फिर आप बहुत दिनों से Facebook पे हैं, तो आप कोई भी एक रीज़न यहाँ पे डाल के आप अपना यहाँ पे कंटिन्यू वाले पे क्लिक कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे डाल देते हैं I no longer find Facebook useful. तो सिंपली यहाँ पे इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाला फिर से ऑप्शन आएगा, सिंपली इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर आ चुका है परमानेंट डिलीट पेज। सिंपली यहाँ पे स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पे फिर से आपको कंटिन्यू वाला एक ऑप्शन मिलता है, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो प्रोफाइल है वो यहाँ पे ऊपर लोगो यहाँ पे आ जाएगा और नाम साथ में आ जाएगा। सिंपली दोस्तों यहाँ पे आपको जो अपना प्रोफाइल जो पासवर्ड है वो यहाँ पे आपको इंटर करना है, क्योंकि दोस्तों आप अपने जो Facebook का प्रोफाइल होता है या Facebook का एक मेन अकाउंट होता है उसी के द्वारा ही आप पेज को ओपन करते हैं। तो सिंपली दोस्तों उसका एक्सेस होना बहुत ज़रूरी है आप अपने पेज को डिलीट करने या फिर बनाने में। तो सिंपली यहाँ पे अपना जो पासवर्ड होगा अपने Facebook का वो यहाँ पे इंटर कर देना है। चलिए हम अपना पासवर्ड जो है वो यहाँ पे इंटर कर लेते हैं। पासवर्ड डालने के बाद सिंपली यहाँ पे कंटिन्यू वाला एक बटन मिलता है, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ से फिर से पूछा जाएगा आपको कि आप कंफर्म करना चाहते हैं कि ये जो आप पेज है उसको आप डिलीट करना चाहते हैं, तो आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। अगर आप अभी अब इसको कैंसिल करना चाहते हो तो कैंसिल बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो अगर आपको डिलीट करना है तो कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही करेंगे यहाँ पे फिर से डिलीट पेज का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करते ही आपका दोस्तों पेज जो है वो डिलीट हो जाएगा। देख सकते हैं स्विचिंग प्रोफाइल पे आके हमारा फिर से जो अपना वाला प्रोफाइल था हम उस पर आ चुके हैं। सिंपली दोस्तों इतना जब कर लेंगे आप तो आपको क्या करना है, Facebook को बंद करके चालू कर लेना है फिर से। फिर आप प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आप अपने पेज पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं हमारे पास जो पेज था जो हमने डिलीट किया वो पेज यहाँ से गायब हो चुका है। यानी दोस्तों वो पेज जो है वो परमानेंटली डिलीट हो चुका है। तो आप भी दोस्तों इस तरह से चाहें अपने Facebook प्रोफाइल को भी डिलीट कर सकते हैं या फिर Facebook Page को भी डिलीट कर सकते हैं। सेम प्रोसेस होता है, दोनों चीज़ को एक ही तरीके से कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।